कि अस् nevertheless कि आज कि मैं तीसा वीडियो लिखर करें हूँ पीजी इंटर्स के इंपरेशन के लिए पहले में बात किया था कि हमारा सब्जेक्ट कौन सा हो जो सब्जेक्ट है उसके लिए किताब का कौन सा सेलेक्शन और किस किस तरह से इसलिक्षन होना चाहिए है और जब इस करेंगे कि उस बुंक को पर्ड़ किसी ज़िए जो भी हमरे पास टाइए एक साल था उसको कैसे इतलेEr सबना चाहिए किता वके लाक चाहिए उसके चीज, इसके बाइबे है उससे से नियुएद हमारा की सबस्तों और जैसा कि देड़ा है एक हे तौर्द है मु आप दो जाजा बदना है वाल जार में फिराजवाब पढ़ना है इसके पढ़ने तरीका यह है कि आप शर्याद आपको लाइन बाइन पढ़िए हर लाइन को पढ़िए और पढ़कर के बेटर यह है कि उसमें जो इंपॉर्नेन पॉर्ट करते जैईगे को अप 4 नोट करते जाएगे और एक वर्लूम को अगर आप दो महिना में खतम करते हैं और हर एक लाइन उगर टच करते हैं तो अराम से आप हर वर्लूम का नोर्स त्यार कर पाएंगे और उससे पढ़ना क्या है कि किटाब आप देखिए रहा इसी भी विवाली के वारे में जिसे एक ऐसे कि मानिया अर्ड और दिया हुआ है तो इसमें पढ़ना है कि इसका और नावन क्या है को अधिक जिसको अगर्शां पूस्ता है वजह कि पस्मियां कि यह यार्णा है यह पढ़ना है और अगर इस भी खास सब्व है तो उन अस्वाब को याद अगर को इखलाब उसे वार्षता इख्रा हुआ है उसे लाटाना है डूसरा यह पढ़ना है कि यह जबान से लिया गया है जो तर्म है इस जबान से लिया गया है युनानी है अर्भी है पर्शियन है रूमन है वह पूछता है और उसके जो खास उसमें अगर पंडिन मुझे मिलता है किसी तबीब का उसे देशन है किसी तबीब एक गोजा है उसके वारे उसके बढ़ना है जो चीज छोड़ना चाहिए तो कि नावना माग के बाद बाद साव में नुस्ता है। पामलादे मतल रहता हैं विश्ता इंप्भी दरूर लेकिन अपनी तो से सब्सक्राइब करने के पीच्छे मातरी है कि हम उसके याद रखेंगे यां नुस्ते को नोट करेंगे नुस्ते को नुट कीजिए ना तो उसक है और किसी दीजिस बूद्ध है उसके अलग नाम बताएं गई है उसके तस्रिएं सबाएं उसके अज़ाब बताएं वह पुड़िये उसके जो घूर गया है उसके जो लिए निए उना वह एक हैं उसको पढ़िये अब पढ़ने के बाद अपने पड़िया है उस चेप्टर को आप जागर के कर नंब ने बताया भी था पिछले विडियो में के रहीम वाजा लिए तो आप समझें पर आइक जाप को कि जो कि अपने नोट किया है अपने काफी में हो सब चीज़ें हो और वह चुछ चाहिए इसके बार मारुजी सवारात तुम्हारात को नहीं पढ़ी इसलिए उससे सवारात बनाए गया इसके बार मुझात की बारे में इसके बार कुलियां पढ़ना है और पढ़ने के अबाद उसको कुछन करना है कुछन के लिए बुग रखें कोई जैसे कि उसुलेटिस के लिए पूंग हमाने पास है अब पर्फेक्ट उसुलेटिव यह अधिया राइसान फोग में इसके लिए इसके बाद अध्रिया अध्रिया वे भी जैसे मैं बताया कि अलग अलग चेटर मुरकबात में उसका है कोई जैसे जाने लूस है तो यह याद करना चाहिए बिल्कुल नहीं उसको याद करना है कि किसी भी दवा का वजया तस्मिया क्या है इसे तरह तवाव का वजया तस्मिया क्या है जैसे मलें कि अलग तवाव का वजया तस्मिया कोई होगा उसको पढ़ना इसका तरह है उसका पढ़ना है उसके कुछ मेल इंग्रोटेंट्रों मेल इंग्रेट पोछता है इस बाद प्रदाएं की मिंका राको चाहिए नहीं तब दीन Всемेटेट ड्रीट अब दो कुछता है रही कि दान इस्वेकर यह जो तीसे चौते दरजी की दरजी की दोएं है उसकी मिंका पुछा जहता है तो आप को उनके लिए मिदारे खुराक मिदारे खुराक यारत मूता है और फिर नफाखास अगर आप यादते हैं तो नफाखास वया रखे कोई खालत रखा कहां पर सम्माल होती है बहुत सारी उसके समालाद दिखे आते हैं इसके अज़्जा को याद नहीं है तो आप मरकबाद में इस चीज़ों को आप पढ़ेंगे इसके बाद मुफरदात की बाद करें मुफरदात में मुटरादिफ नाम होता है मिजाज दरना है मिजाज दरना है मिजाज पढ़ने से कहीं पाइदा है मिजाज पढ़ने दिल्या पूपता हुझे हो जाती है तो अगर कहीं पर अफाल नहीं में मालूम है तब याप उससे अफाल निकाल सकते हैं और यादजना को नफाकारस हो फाट मैं ओद ढ़ना है हो इर्ट परेया मिताहर निकाल सकते हैं पहले बद्रति ही तुब प्रोट्य सब्सक्राइशत यूज ही तो कर सकते हैं निले की दोओं aún एक प्रूझ से कम उसका तो यह मुट्यूटी वाते हैं विजास के तारुक से तो उसे आप मंदारे खुराक भी याद कर सकते हैं यह आप को यादत में चाहिए और जो इसमियाद में चाहिए उसको दवाओं में खास प्रिकल कंस्टिटूएंट पायते हैं के निकल तो तो कुछला की माहित कुछेंगी तो कैसे आप इखेंगे तो कुछला आप मुछा जाने इस तो वो पूछ देता है तो इसके लिए आपको कहीं नहीं पर याद नहीं हर जिघा महियत नहीं कर पूछा है तो आपको वो या रखना चाहिए तो मुफिदात में लगभग इतनी साइची से हैं और अगर कुछ प्रिटीज है कहीं पर तो और इस्तेमाल क्या होता है उसमें दवान क्या इस्तेमाल होता है उसे आपको या रखना हुआ कि दवान कि अधिक कोई प्लांट है उस प्लांट का कौन सा पार्ट दवा लिवर पर समाथ इतना आपको मुफिदात में रखना है इसके बाद है सेद्ला इस साथा में वह सारी चीज़ें जैसे कि आपको बहुत सारी टर्लोगी एक रिखास करके तर्वीग का इसनमाल किसे इसे लेटे चाहिता है तर्शी है उसके लावा नहल है इस वह अलग टॉपिक है कि मतलब तर्वलों चीह पर समाग आता है वह पढ़ना है उसे कुछ तर्व पढ़ना है उसे तरसे कुलिया तक भी पुरा देखना है और सब्सक्रादिया सब्किर पुरा नहीं होग द vibration क्युक्त से पतान इसे पढ़ना है और सांव में देखेगा कि अलब जो सब्जेक्ट है अलब सब्जेक्ट में टॉपिक के एक पॉइंट्स को यह घथा आपको रोजाना पढ़ना है सब्सक्राइब करें लेकिन एक इंपोर्टेंट चीज है जो बुक के लावा रोजाना आपको कोशन्स पढ़ना चाहिए कुशन्स को पाण के लाव को सब्सक्राइब करें करें आप रखिये और कोशिक कीजिए एक रोजाना उतरके अगर पचांश कुशन्स कि वुक्राय था कोईशन के वारे में कि आप जो भी पढते हैं उस पढ़ने के इलावा कोईशन उजाना पढ़ने हैं कोईशन से प्पचास कोईशन उजाना पढ़ना उसकी होजह क्या है कि finally exam में आपको कोईशन पर ही काम करना है कि कि इतना पढ़ लेते हैं कि तो एक्जाम में उस वक्त आपको समझ नहीं आता है कि कुछा जाता है तो आपको इस तरह से कुछा जाता है एक प्रब्र देखर छोड़ नहीं आ चाहिए कि आप वस्की पढ़िए और देखिए आप इसके नहीं देखिए जुए इसको आप टेस्ट बिला भी थे इसको टेस्स में लग देखे है और पिर यह समझिए कि इसमें तो सही थे वो क्यों है उसके अलावा यह उप्षोन क्यों क्यों प्याराऊ है उसको रिलेशन है इसलिए उप्षन दिया हुगा जो कि जो जाशन बेटर में जो कुछिन म कि अगली बार इस option के साथ अगर कोई दूसरा कोशन बनाता है तो आप उसको सही से समझ पाएंगे उसके रावा और के करना है इस question को आप अलग अलग से आप दस question में बना दीगे एक question को अगरा एक दो तीन चार पॉनाट छे साथ आठ नो दस टाइप के कर पूशन बना देए तो future में क्या होता है एक्जामना हर बात नया question नहीं लाता है अगर आपने पहले ही एक question पढ़ करके दस टाइप का कुशन बना दिया है यानि आपने उसके language को कई बार चिंज किया है उसके option को चिंज किया है और फिर आपने question बना करके उसको solve किया है तो ये question इस तरह का बन जाएगा जैसे कि इस question पर कभी भी सवार राएगा तो उसको आप reply कर पाएगे किसी भी तरह का option के साथ आजाए किसी भी language के साथ आजाए उसको आप reply कर पाएगे इस तरह से आप इतना question पढ़ लेते हैं तो आप एक दिन में 500 question पूढ़ पाएगे तो पढ़ने का अवारा तरीका य पढ़ते हैं इस तरह से अगर आप दसी question पढ़ना पढ़ते हैं तो एक महीने में आप 300 question पढ़ते हैं यह एक बहुत बड़ा जखीरा है और यह बद बढ़िया तरीका है question पढ़ने का और focus करने का information को मैंने एक खाल से कि जो बताया क्या है इस पर आप लोग अमल करेंगे पिछली वीडियो का करेंगे और एक इस इस इंपॉर्टेंट है कि आपनों को अगर किसी टॉफिक पर बात करना चुकि अब हम टॉफिक पर आएंगे अरकान है मिजाज है और तभिया का पार्ट है श्यास्वाव का पार्ट है जो कि समय में नहीं आ रही है या जो टर्मिनोलोजी में टिकत है म मैं कोशी दरूगा कि उस टॉफिक को वीडियो के जरिये आपको पहुंचाओं आपको सोल गनी कोशी करूं पूर्ब शुक्विया